हेलो गाइस कैसे हैं आप सब आयोप सब ठीक होंगे एक बाद फिर से आपका सौगा तो मेरी यूट्यूब चैनल में राइड़ बाद बैंशो में आज हम जा रहे हैं हमार कंटक में हम लोग दो दन रोकेंगे बहुत अच्छी जगा है हमार कंटक में सब देखाएंगे आपक यूट्रैप कर लें आप सो मिलते हांगे अइड़ आप कार पर आप है इस हुझा अफ। कि और योडिवां क्या जा लें है पिलिकुल बढ यहां है आज आप देखो किस सब्सक्राइब दा लेगा चावर किवर करके देखाएंगेगे थेश्वर कर देखाएंगे हैं हुआ और बारिश का टाइम था तो करवालों ने बाइक से जाने बिल्कुल मना कर दिया तो हमको ये छोटी सी कार में जाना पड़ रहा है बागी में आपको बादी भाई भाईया तो आपको पूरा गुमाई दिंगे वीडियो में बने रहे हैं वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है चैनल को सब्सक्राइब कर ले हैं अमर कंटक में बहुत सी जगा है गुमने के लिए तब आपको वीडियो उसके तुरू देखाये जाएगा के थोड़ा नासा करने है कि अम्लुक जौलपूर से आगा है 15 किलोमेटर यहां सेपुरा बच्चा है 15-20 किलोमेटर बच्चा होगा यह मिडवेश ट्रीट है यह रेस्टरेंट चलते हैं कुछ खाते हैं झाल प्रेंगर बच्चा है 15 किलोमेटर बच्चा है 15 किलिटेंटर बच्चा है 15 मिद्चा जाएगा यह रेस्टरेंटर बचाला में भीड़ाँ हम आ चुके हैं अमर कंटक्ट यह रहा आश्रम कल्यार्ट सेवा आश्रम है यहां पर हम रोके हैं यह अपनी कार खड़ी है आप चलते हैं आश्रम के अंदर अभी हम लोग का संगर्स हो रहा है रूम दूड़ने में योडी रूम बता यार कौन सा है अच्छा चार चार चावालेश इतना सारा बैक क्यों लेकिया है उत्म और महीं इस रहा गया इतना बड़ा बैक लिक्तर बेचेंगे दर बेचेंगे अ झाल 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 जा रहा है स्री अंत मंदर पर उसके बाद जाएंगे नर्वदा मंदर होती है साथ बजए आरती तो आपको आरती भी देखाईंगो आप पहुचके अभी चलते हैं स्री अंत मंदर मिलते हैं आपसे मंदर में यह श्रीयंत मंदर का गेट और यह बॉर्डर बनाई है पत्र क्योंकि उस पार गाड़ी या बाइक जाने नहीं देते पैदा जाना पड़ता है चलते अंदर देखते हैं कैसा है मंदर अंदर से कि अंदर अंदर के पीछे ही से रासता है यहां जाने के अंदर के पीछे ही से रासता है पर यहां रास्ता बंद किया पर वो वालत तो आपको यहां से delivery दिखा सकते हैं का काफि अच्छा बनावी अऑई अब आप आपने देखा ए रहा रहीजाओ उस्तरल मंदर और से इंदर से से नर्वदा जी की मूर्ती है और स्टोरी दो इसकी पता नहीं है पंडेजी को भी पता नहीं है स्टोरी चलते हैं अब नर्वदा जी के मंदर आर्टी का टाइम हो रहा है बिलते हैं आप से नर्वदा जोंगे अब हम लोग लिग ले हैं यहीं फोड़ा आंगे एक किलो मीटर आंगे संराइज पॉइंट है वोई देखने जा रहे हैं क्या नाम है तोन मुडा यह तोन पॉइंट अचुके हैं अच्छा निकली है सोन नदी और यह बंदर लोग बहुत बंदर तो अपना मुवाइज कैमरा सब समाल के लेकर जाएं छोड़ा सकते हैं लोग जरंबली का मंदर कापी बार मंदर है और इसी के ज़स्त बाजू में तंकरजी का मंदर है और इसके बाजू में यहां से निकली है सोन माता सोन नदी यह सोन नदी का कौन और यहां से आप देख सकते हैं यहां से निकली है और यह नदी है आपको नीचे चलके नदी दिखाते हैं आपने देखा आपको दिखा है सोन नदी कहां से लिक लिए और इतनी सी जगा से लि षसकतें कि कितना पानी हो गया यहां आते आते यह आप पानी देख सकते हैं और नीचे पता नहीं कितना गह रहा है पानी तो देख नहीं रहा है आपने देखा वहां तो नदी बहुत नीचे वह देख रहा थोड़ा बहुत पानी देख रहा है नदी तो अभी भी नहीं देख रही है पता नहीं कितना नीचे है पर यह व्यू पॉइंट काफी अच्छा है यह बादल है, पूरे में बादल बादल यह मंदिर का गेट, चलते हैं मंदिर के अंदर यहां से नर्वादाजी लिख ले हैं यह अज़ा नर्वादाजी का कॉंड नर्वादाजी की मूर्ती भी रहकी है यहां पर इसको चार उसाइट से कांस से पैक किया है सब यह आरती के टाइम में खुलता है, पाकी टाइम बन रहता है आपकाते है महारती का टाइम हो किया है आप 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 अप इस था में मंदिर नर्मादा जी का यहां पर पुंड है एक पानी देख सकते हैं आप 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 अर्ट यहां आप अप लुए गा ना यह यह कि योडी क्या बोलना इनके बारे बहुत पाँप किये और रूद आपका विए यहाल होने वाले वाले वाई यह लूद्ट करते हैं वाई साइस भी मैटर कलता है यहार ऐसा थोडी होगा हाँ हो सकता है मेरो के लगता है जूट और पाँ अ कि यहां इसा नी कोलते भग यहाँ इस अ झाल झाल